Namaskar doston, आ गया हूँ jieshuo series की एक और वीडियो लेकर आप सभी के लिए। आज की इस video में हम बात करेंगे edge gestures के बारे में कि edge gestures क्या हैं और किस तरीके से आप उन्हें यूज़ कर सकते हो, उसमें दिए गए जितने भी फीचर्स हैं वो किस तरीके से वर्क करते हैं और कौन से edge gestures आपको रखने चाहिए, कौन से नहीं रखने चाहिए, सारे मैं बताऊंगा इस video में। तो video को aakhiri tak देखिएगा। कुछ और चीज़ों के भी बारे में मैंने बात की है इसमें edge gestures के अलावा, जैसे मल्टी पार्ट के बारे में बात की है और भी कुछ ऑप्शंस के बारे में बात की है। तो video को aakhiri tak ज़रूर देखिएगा, काफ़ी नॉलेज मिलेगी अगर आप jieshuo चलाते हैं तो। Video को aakhiri tak देखिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। ऐसी ही वीडियोस को देखने के लिए channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब तक ये video पहुंचे तो शेयर ज़रूर से हो जाना चाहिए। तो चलिए आज की इस video को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हम चलेंगे jieshuo के अंदर,
Jieshuo plus.
Operation setting के अंदर चलेंगे।
5 reading setting. 4 operation settings. Operation settings.
अब यहाँ पे हम पहले नंबर पे जाएंगे।
1 gestures default settings. Manage settings related to gesture default behaviors and options.
पहले ऑपरेशन सेटिंग के अंदर बाहर ही हमें edge gestures मिल जाते थे, लेकिन अब इसके अंदर चले गए हैं तो इसके अंदर हमें जाना पड़ेगा।
Gestures default settings.
अब यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस हैं जो कि मैं पिछली video में बता भी चुका हूँ, ठीक है। पिछली से पिछली video देखिएगा आप, तो सभी के बारे में अब आप बात करते हैं, ठीक है। कुछ हैं जो यहाँ पे नहीं होंगे, ठीक है, क्योंकि जो मैंने वो video बनाई थी वो ग्यारह तारीख की अपडेट वाला था, लेकिन ये अगस्त की कोई मैं अपडेट यूज़ कर रहा हूँ अभी, ठीक है। jieshuo plus है ये, ठीक है। तो इसमें वो वाला नहीं है कुछ फीचर, लेकिन आने वाले समय में उसके बारे में ही बता दूंगा मैं, ठीक है।
Gestures default set 1 shortcut gesture settings.
इसके बारे में हमने बात कर ली है, video बनी हुई है, आप देख सकते हो जाके,
2 invert swiping gestures checkbox check controls whether the swipe gestures are inverted in the default gesture scheme. When they are inverted, left and right swipes navigate by items, while up and down swipes execute the shortcut actions.
ठीक है। इसके ऊपर भी मैंने बता दिया है, ठीक है, पिछली वीडियोस में नेविगेशन सेटिंग के अंदर था,
3 Allow moving by element type on the web checkbox unchecked.
ये भी हमारा नेविगेशन सेटिंग के अंदर था,
4 Customize web page element navigation.
ये भी हमारा नेविगेशन सेटिंग के अंदर था, तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हो सारी चीज़ें।
5 Allow moving by element type in the Android standard interface checkbox unchecked controls whether it is allowed to navigate by element type in standard Android views. When this option is enabled, the default shortcut gestures are mapped to change the type.
ये भी हमारा navigation setting के अंदर था,
If any conflicts in the gestures occur, you can edit the gesture scheme to fix them manually.
ये भी हमारा वहीं पे था,
4 5 Allow moving checked. 6 Customize standard view element navigation.
ठीक है। यहाँ से आप जो आ, हम मोबाइल के लिए करेक्टर वर्क करते हैं तो आप पे आप कस्टमाइज़ कर सकते हो अपने हिसाब से।
5 6 7 Use the alternative element navigation mode checkbox check controls whether an alternative 6 5 allow uncheck 6 7 Use the alternative element navigation mode checkbox check controls whether an alternative element 8 Remember the selected navigation type when changing Windows checkbox check.
ये भी हमारा नेविगेशन setting के अंदर था,
Checked. Items from 6 to 14.
ये भी हमारा,
14 items in total.
ये भी हमारा नेविगेशन सेटिंग के अंदर था। तो इतनी सारी चीज़ें नेविगेशन सेटिंग से उठाकर यहाँ पे ले आए हैं लोग।
9 Use multi-finger gestures checkbox unchecked only 11 and above is supported.
पहले ऑपरेशन सेटिंग में एक नया अदर सेटिंग हुआ करता था नीचे, वहाँ पे हमें मिलता था, लेकिन अब ये यहाँ पे आ गया है। इसका काम क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। जो हमारा यहाँ पे नहीं है उनको भी देख ही लेंगे, लेकिन ये जो मेन है होने वाली है क्लास, ये edge gestures के ऊपर ही होने वाली है। जो मल्टी फिंगर है वो ये है कि अगर आप मल्टी फिंगर जेस्चर्स को यूज़ करना चाहते हो, जैसे two finger double tap, two finger triple tap, three finger double tap, three finger triple tap, ये वाले जो होते हैं इनको आप यूज़ करना चाहते हो तो आप इसे चेक लगाओगे।
Checked.
लेकिन क्योंकि आ, मैं अभी जिस मोबाइल से वीडियो बना रहा हूँ ये एंड्रॉयड टेन में नहीं है, तो इस वजह से मैं दिखा नहीं पाऊँगा। जेस्चर स्कीम के अंदर आप जा जाके देख सकते हो, जो ऑपरेशन सेटिंग में हमें मिलता है ना, या फिर जनरल सेटिंग के अंदर मिलता है कस्टम जेस्चर स्कीम सेटिंग, जहाँ पे हमारे सारे जेस्चर्स आ जाते हैं। वहीं पे आपको नीचे, ठीक है, तीन तरह के जेस्चर्स हमें मिलते हैं। पहला है नॉर्मल जो सोलह होते हैं, उसके बाद स्लो वाले, फिर मल्टी पार्ट वाले आ जाते हैं, ठीक है, जिसके बारे में भी आज हम आगे बात करेंगे थोड़ा सा, ठीक है। तो उसके बाद आपको ये मल्टी फिंगर वाले मिल जाएंगे, ठीक है। अगर आपका एंड्रॉयड टेन या उससे नीचे है तो आपको नज़र तो आ जाएंगे, लेकिन आप उसका यूज़ नहीं कर पाओगे, ठीक है। रखना उसे, यूज़ उन्हें वैसे ही करना है जैसे आप नॉर्मल जेस्चर्स को करोगे, ठीक है। आपका एंड्रॉयड इलेवन या उससे ऊपर है तो आप आराम से कर सकते हो, जैसे हम टॉकबैक में यूज़ करते हैं बस वैसा ही है सेम, ठीक है। इसमें कुछ ज़्यादा बड़ा है नहीं।
Unchecked. 10 Use edge gestures checkbox check controls whether the edge gestures are enabled. Edge gestures are swipes performed from the very left or right edge of the screen with either one or 11 edge gesture settings.
edge gestures के बारे में बात करेंगे, Edge gestures के बारे में बात करेंगे। पहले थोड़ा एक दो ऑप्शन और हैं नीचे तो उनको भी कवर कर लेते हैं, फिर हमारे मेन टॉपिक के ऊपर चलेंगे।
12 Use multi-part gestures checkbox checked.
Multi part gesture अगर आपको यूज़ करना है तो यहाँ से चेक या नोट चेक करोगे आप, ठीक है। मैंने चेक किया हुआ है क्योंकि मैं इसको यूज़ करता हूँ। अगर आप वहाँ से नहीं करना चाहते सेटिंग, ठीक है, जो हमें जेस्चर स्कीम के अंदर नीचे मिलते हैं मल्टी पार्ट, वहाँ से आप नहीं करना चाह रहे तो आप यहाँ से चेक लगाओगे, इसके आगे इसकी सेटिंग मिल जाएगी।
13 Multi-part gesture settings.
Multi part gesture setting इसके अंदर जाओगे तो सारे मल्टी पार्ट जेस्चर वाले जो जेस्चर्स हैं वो आ जाएंगे, वहाँ से आप सारे कस्टमाइज़ कर सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है।
14 Disable custom gestures in character by character browsing mode checkbox checked.
Custom disable custom gestures while character by character browsing mode is enable. इसका मतलब ये है कि जब आप character by character browsing mode को अनेबल करोगे तो क्या कस्टम जेस्चर्स जो आपने सेट किए होंगे क्या वो डिसेबल हो जाएं, जो कि होना चाहिए, ठीक है। अगर आप इसे नोट चेक रखोगे तो आपको character by character browsing mode में बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी, तो यहाँ पे चेक होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये ऑप्शन पहले अदर सेटिंग में हुआ करता था, लेकिन अब यहाँ पे आ गया है, ठीक है। काफ़ी यूज़फुल ये ऑप्शन है, I think navigation के अंदर था ये, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है, ठीक है। तो इसे चेक होना बहुत ज़रूरी है, ये चेक नहीं होगा तो आपको बहुत दिक्कत आ सकती है character by character browsing mode में। मेरा चेक ही है,
13 14 Disable custom gestures in character by character browsing mode checkbox checked.
ठीक है। इसके आगे और कोई ऑप्शन नहीं है,
Gestures default settings.
ठीक है। अब चलते हैं edge gestures के अंदर।
4, 30, 12, 11, 10 Use edge Nine use multi-finger 10 use edge gestures checkbox check controls whether the edge gestures are enabled. Edge gestures are swipes performed from the very left or right edge of the screen with either one or two fingers.
ठीक है, पहले यहाँ पे इस चेक बॉक्स को मल्टी जो edge gestures वाला चेक बॉक्स है इसे चेक लगाना पड़ेगा आपको। ठीक है, इसने इसका डिस्क्रिप्शन भी दिया हुआ है कि किस तरीके से इनको यूज़ करना है। ठीक है, मैं आपको आसान भाषा में बताता हूँ किस तरीके से इसे यूज़ करना है। उससे पहले हम ये जानते हैं कि आ, हमारे मोबाइल का जो पूरा लेआउट सा होता है वो किस तरीके का होता है। पहले आ, लेफ़्ट या राइट में, बहुत मोबाइल में लेफ़्ट में भी होते हैं, ज़्यादातर मोबाइल में राइट में होता है पावर वाला बटन, पावर या वॉल्यूम वाला बटन। ठीक है, उसके बाद अगर हम राइट राइट से लेफ़्ट की ओर आएँ तो एज होता है। ठीक है, पावर बटन जहाँ पे है उसके जहाँ से ख़त्म हो रहा है पावर बटन, ठीक है, राइट से लेफ़्ट की ओर आते हुए वहाँ पे एज है। ठीक है, आपने आसान भाषा में और ले लेता हूँ, एक एग्जांपल ले लेता हूँ जो आपको अच्छे से समझ में आ जाए। जैसे आपने देखा होगा फ्रेम, जो पिक्चर वाला फ्रेम होता है उसमें क्या होता है, बीच में ग्लास होता है, ग्लास के अंदर पिक्चर होती है और आसपास जो है फ्रेम लगा होता है, बीच में ग्लास होता है और आसपास फ्रेम होता है। ठीक है, इसी तरीके का हमारा मोबाइल भी होता है, बीच में ग्लास होता है, आसपास फ्रेम होता है और राइट में पावर बटन होता है। इस तरीके का होता है कुछ लेआउट सा उसका। ठीक है, तो यही मैं समझाने की कोशिश कर रहा था। उम्मीद करता हूँ ये वाला एग्जांपल आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। दोबारा समझा देता हूँ एक बार, क्योंकि बेसिक यूज़र भी बहुत यहाँ पे वीडियो देखते हैं मेरी इस वजह से। तो फोटो जो है उसके अंदर जो सामने हमें नज़र आता है, जो पिक्चर नज़र आती है वो है ऊपर हो गया उसका ग्लास, जो ग्लास के पीछे है वो पिक्चर है, जो ओरिजिनल है जिस इंसान की है जो भी पिक्चर है वो ग्लास के पीछे है। ठीक है, और आसपास जो हमने लगाया होता है उसको डिज़ाइन करने के लिए वो फ्रेम लगाया होता है। ठीक है, फ्रेम होता है, फ्रेम के बीच में ग्लास होता है। ठीक है, तो इसी तरीके का लेआउट हमारे मोबाइल का भी होता है। अब edge gestures क्या मतलब क्या हुआ, एज यानी किनारा, यानी आपको किनारे से जेस्चर्स को परफॉर्म करना है। ठीक है, फ्रेम का ही एग्जांपल ले लेता हूँ, या फिर आप अपने मोबाइल को अपने दिमाग में सोच लीजिए कि दिमाग में अब कैसा दिख रहा होगा आपका मोबाइल। ठीक है, आप सोच लीजिए आपने अपने मोबाइल को हाथ में लेके, ठीक है, कि वो कैसा लगेगा अगर फ्रेम में होगा तो। ठीक है, अब edge gestures में होगा क्या, इसमें ये है कि आपको एक फिंगर से राइट टू राइट से लेफ्ट की ओर स्क्रॉल करना है और एक फिंगर से लेफ्ट से राइट की ओर। थोड़ा और डिटेल में समझाता हूँ आपको। एज जैसे मैंने बोला edge gestures, ठीक है, अब ग्लास और फ्रेम कहीं ना कहीं तो मिल रहे हैं। ठीक है, ग्लास और फ्रेम कहीं ना कहीं तो मिलेंगे ना। अब ऐसा तो है नहीं कि बीच में गैप रहेगा, ठीक है, और गैप रहेगा तो कुछ और बोलेंगे उसे, लेकिन होता ही नहीं है गैप, मिल जाते हैं ग्लास और फ्रेम दोनों मिल जाते हैं। तो दोनों जहाँ पे मिले हुए हैं ना, जो मिले हुए हैं उसके ऊपर आपको फिंगर रखनी है फिंगर रखनी है, भले आप राइट से रखो, राइट में, ठीक है, राइट से रख, रखोगे आप फिंगर, एक वाइब्रेशन सी आएगी, ठीक है, और उसी फिंगर को बिना उठाए, बिना उठाए आपको लेफ्ट की ओर फिंगर खिसकानी है, ठीक है। खिसकाओगे तो कई सारे ऑप्शंस आएंगे, क्या क्या ऑप्शन आएंगे, कौन से कौन से आएंगे वो मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल आप मेरी बात को सुनिए बस, ट्राई मत कीजिएगा अभी। अब ऐसी ही चीज़ आपको लेफ़्ट से भी करनी है, जैसे मैंने राइट से बताया कि राइट के एज में आपको फिंगर रखनी पड़ेगी और बिना उठाए आपको राइट की ओर स्क्रॉल करना है, ठीक है, फिंगर को स्क्रॉल करना है यानी खिसकाना है, ठीक है। अब ये खिस, ये आपको कैसे पता चलेगा कि मेरे मोबाइल में मुझे कहाँ रखनी है फिंगर, क्योंकि अगर मैं लेफ़्ट का कह रहा हूँ तो लेफ़्ट तो बहुत बड़ा है, स्क्रीन बहुत बड़ी होती है, कहाँ पे रखूँ मैं एग्जैक्ट कहाँ, है ना। तो जो आपका पावर बटन है ना, पावर बटन जहाँ पे ख़त्म हो रहा है उसी जगह, ठीक है, एक तरीके मोबाइल का बीच वाला हिस्सा जो होता है उसके आसपास आपको रखनी है। इससे आसान अगर मैं बता दूं आपको तो जब हम जी बोर्ड को ओपन करते हैं, जहाँ पे वॉइस इनपुट का बटन आता है उसके ठीक बगल राइट में, ठीक है, राइट में, क्योंकि वहाँ पे किनारा होता है आपका, वहाँ पे आप फिंगर रखिएगा, ठीक है, उसके आसपास देख लीजिएगा, क्योंकि कुछ मोबाइल्स थोड़े बड़े भी होते हैं साइज़ में, कुछ छोटे भी होते हैं, तो जगह चेंज हो सकती है थोड़ी बहुत ही, लेकिन होगा यहीं पे, ठीक है, मेन यहीं पे होता है, ठीक है। और लेफ़्ट वाला जो होगा वो कहाँ होगा, जी बोर्ड जब आप ओपन करोगे तो जहाँ पे वन लिखा रहता है, वन के लेफ़्ट साइड, ठीक है, वहाँ पे किनारा होगा, ठीक है, इस वजह से लेफ़्ट और राइट मैंने बता दिया, आपके दिमाग में एक इमेज सी बन गई होगी कि वॉइस इनपुट के राइट में थोड़ा सा वहाँ पे हमें फिंगर रखनी है, वाइब्रेशन आएगी, बिना फिंगर उठाए राइट की लेफ़्ट की ओर फिंगर लेके जानी है, ऑप्शंस आएंगे, कौन से ऑप्शन आएंगे वो मैं आपको बताऊंगा, फिलहाल मेरी बातों को आप सुनिए बस आराम से। लेफ़्ट से राइट की ओर जाने के लिए हम क्या करेंगे, अगर आपको प्रैक्टिस नहीं है बिल्कुल भी तो आप कीबोर्ड को ओपन करोगे प्रैक्टिस करने के लिए और वन के लेफ़्ट में एज पे आप फिंगर रखोगे, वाइब्रेशन आएगी, बिना उठाए आप राइट की ओर चले जाओगे तो ऑप्शंस आएंगे। तो ये होते हैं edge gestures. मुश्किल है, मुश्किल है बहुत ज़्यादा, ठीक है, बेसिक यूज़र को बहुत ज़्यादा मुश्किल हो सकती है, ठीक है, लेकिन जब आपको आ जाएगा तो आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा, क्योंकि काफ़ी यूज़फुल है ये, ठीक है। अब आप एक एक जेस्चर आपको रखना पड़ता है, एक एक फंक्शन, ठीक है, एक एक फंक्शन एक एक जेस्चर पे रखना पड़ता है। अब इन्हीं एक जेस्चर पे आप बत्तीस पचास जितने फंक्शन रखना चाहो रख सकते हो। किस तरीके से मैं आपको बताऊंगा। अब आपके दिमाग में एक इमेज सी बन गई होगी। अब मैं यहाँ पे आपको बता दूं कि हमारे मोबाइल में आ, कई सारे एज होते हैं, ठीक है, बॉटम भी होता है, टॉप भी होता है, लेफ्ट भी होता है, राइट भी होता है, और बॉटम लेफ्ट भी होता है, बॉटम राइट भी होता है, टॉप राइट भी होता है, टॉप लेफ़्ट भी होता है, ठीक है। इस तरह के कई सारे होते हैं, ठीक है। करीब आठ जैसे दिशाएं होती हैं ना, आठ, आपको पता होगा जो दिशाएं होती हैं वो आठ होती हैं। इसी तरीके से आठ आप कह सकते हो एज है यहाँ पे हमारे मोबाइल में। लेकिन हमें इसमें अभी jieshuo में जो दिए हुए हमें यूज़ करने के लिए वो फ़िलहाल तीन है, राइट, लेफ़्ट और जो बॉटम वाला है, ठीक है। बॉटम वाला कैसे निकलेगा, होम बटन जो है ना उसके थोड़ा सा ऊपर फिंगर रखोगे और वहाँ पे वाइब्रेशन आएगी, ऊपर की ओर फिंगर लेके जाओगे, ठीक है। लेफ़्ट टू राइट नहीं लेके जाना, आपको एक तरीके से अपोजिट डिसाइड दिशा में लेके जाना है। अगर आप लेफ्ट से निकाल रहे हो तो राइट की ओर जाओगे, राइट से निकाल रहे हो तो लेफ्ट की ओर जाओगे, डाउन से निकाल रहे हो तो अप की ओर जाओगे, ठीक है। अप वाला तो कोई है ही नहीं, अप से अगर निकालते तो डाउन की ओर आते, हो सकता है आने वाली अपडेट में वो भी ऐड हो जाए, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया कि किस तरीके से हमें edge gestures को use करना है, ठीक है। अब चलते हैं इसके अंदर,
9 10 use edge gestures checkbox check 11 edge gesture settings.
Edge gesture setting इसके अंदर चलते हैं।
Edge gesture settings.
अब यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस हैं, कई सारे ऑप्शंस हैं, ठीक है। सबके बारे में एक एक करके बात करेंगे। पहला ऑप्शन है,
Edge gesture set 1 use the bottom edge menu checkbox unchecked controls whether the bottom edge menu is used. The bottom edge menu is pulled upwards from the very bottom edge of the screen, and it allows to perform actions such as going back to the home screen, opening the notification bar, or opening the quick settings dialog.
ठीक है, इसने कहा कि आप अगर बॉटम एज मेन्यू को use करना चाहते हो तो आप इसे चेक लगाइए, ठीक है। इसको मैं चेक लगाता हूँ।
Checked.
अब इसने इसका डिस्क्रिप्शन भी दिया था, लेकिन मैं आपको आसान भाषा में हिंदी में बता दूंगा, ठीक है। होम बटन के थोड़ा ऊपर मैं फिंगर रखूंगा, वाइब्रेशन आएगी,
7 Customize the home. Go back.
ठीक है।
Cancel. Home. Go back. Home. 8 Swipe right from the left edge of the screen. Home.
आपको वाइब्रेशन आई होगी, देखो
Go back. Cancel.
आई, ठीक है। अब देखो, अब मैं आपको बताता हूँ, जैसे ही वाइब्रेशन आएगी तो एक मेन्यू सा खुल के आ जाता है स्क्रीन पे, मेन्यू सा खुल के आ जाता है जिसमें जैसे हो, जैसे आपने फिंगर रखी, वाइब्रेशन आया, वाइब्रेशन जहाँ पे आपने फिंगर रखी हुई है ना, थोड़ा सा ऊपर उसके कैंसिल होता है, ठीक है।
Home.
कैंसिल के ऊपर पांच ऑप्शन होते हैं, उन पांच ऑप्शंस के ऊपर एक कैंसिल का बटन होता है, यानी कैंसिल के बीच में पांच ऑप्शंस हैं। कौन से कौन से मैं आपको दिखाता हूँ।
7 Customize the right edge. Home. Go back.
Go back,
Home screen.
home screen, recent application, notification bar, quick setting, cancel.
Recent applications. Notification bar. Quick settings. Cancel.
मैं उठा नहीं रहा हूँ फिंगर को, मैंने रखी हुई है, बीच में आ गया मैं, ठीक है। मैं उठा नहीं रहा हूँ, जैसे मैं उठा लूँगा कहीं पे भी, जैसे
Quick settings. Notification bar. Recent applications. Home screen.
जैसे मैं होम स्क्रीन पे आ गया, खिसकाते खिसकाते, जैसे हम कीबोर्ड में लिखते हैं ना, ढूंढते हैं की को, बिल्कुल वैसे ही, उठानी नहीं है फिंगर, ठीक है। नीचे अगर मैंने बॉटम एज मेन्यू निकालना है तो मैं होम बटन के थोड़ा ऊपर जब वाइब्रेशन आ जाएगी तो मैं ऊपर की ओर जाऊंगा, और मान लो मुझे होम स्क्रीन पे जाना है, यहाँ पे पांच ऑप्शन दिए हुए हैं, होम, ओवरव्यू और बैक, नोटिफिकेशन बार और क्विक सेटिंग, ठीक है। तो अब मान लो मुझे कोई एक फंक्शन एक्टिवेट कराना है इनमें से, पांच में से, ठीक है, होम और you back या नोटिफिकेशन बार या क्विक सेटिंग में से। मुझे जाना है होम स्क्रीन में, तो मैं होम स्क्रीन को ढूंढूंगा।
Recent applications. Home screen.
Home screen मिला, अब मैं यहाँ पे फिंगर को उठा लूँगा। जैसे मैं उठा लूँगा ये फंक्शन एक्टिवेट हो जाएगा, देखना
One unread from messages.
आ गया होम स्क्रीन के अंदर, देखो।
One unread from mess phone. One unread from Chrome. Camera.
ठीक है, दोबारा चलते हैं jieshuo के अंदर।
Eight swipe right from the left edge of the screen. Go back.
अब जैसे ही अगर आपको कोई फंक्शन एक्टिवेट करना हो, जैसे मान लो आप लेफ्ट से राइट की ओर आ रहे हो या राइट से लेफ्ट की ओर जा रहे हो, ठीक है, आपको कोई फंक्शन मिल गया जो आपको एक्टिवेट करना है, तो वहीं पे आपको फिंगर उठा लेनी है। खिसका खिसका के आप ढूंढ लोगे, ठीक है, फंक्शन जैसे आपको मिल जाएगा फिंगर उठा लोगे वहीं पे, तो फंक्शन एक्टिवेट हो जाएगा। ठीक है, अब मैं दिखाता हूँ एक और चीज़ आपको।
Seven customized home. Go back.
मान लो मुझे कुछ नहीं कराना है, मैंने दोबारा एक्टिवेट किया है bottom edge menu.
Home recent notification. Quick home screen notification. Home screen.
अब इसके दो तरीके हैं, या तो आप यहाँ पे कैंसिल ढूंढ लो,
Recent notification. Quick settings. Cancel. Quick settings. Cancel.
Cancel पे मैं फिंगर उठा लूँगा, कैंसिल हो जाएगा ये। अगर मैं ये नहीं करना चाह रहा तो मैं क्या करूँगा, एकदम वन सेकंड के अंदर अंदर, हाफ सेकंड भी कहोगे आप, तो एक सेकंड के अंदर मुझे पूरा स्क्रीन से अपनी फिंगर फास्ट एंड फास्ट बाहर निकाल देनी है, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ
Quick setting. Home. Go. Cancel.
इस तरीके से, क्योंकि आखिरी ऑप्शन कैंसिल ही होता है तो कैंसिल ही एक्टिवेट हो जाता है। ठीक है, इस तरीके से तो आपको एक सेकंड में पूरा फिंगर को बाहर निकाल देना है स्क्रीन से, ठीक है, फ्रेम से ही बाहर निकाल देना है, तो कुछ भी एक्टिवेट होगा ही नहीं। ठीक है, दो तरीके हैं इसके, आपको कैंसिल ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ी, आप डायरेक्ट ही निकाल दो। तो ये है bottom edge menu.
One use the bottom edge menu check unchecked.
Uncheck किया मैंने इसे, ठीक है, क्योंकि इससे रिलेटेड और कोई भी ऑप्शन आगे नहीं है। ठीक है, इसको आप यूज़ करना चाहते हो तो कर सकते हो, कस्टमाइज़ करने का इसका कोई भी ऑप्शन फिलहाल नहीं है, हो सकता है आने वाली अपडेट में आ जाए, लेकिन फिलहाल नहीं है।
Two use the two finger edge menu checkbox unchecked controls whether the edge gesture menu is pulled out with two fingers. When this option is checked, it is possible to use other edge gesture actions with one finger.
ये वाला जो ऑप्शन है वो आखिरी में हम समझेंगे, क्योंकि ये थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है अगर मैं अभी समझाने लगा। इसका अगला ही ऑप्शन है,
Three use the edge menu checkbox check controls whether the edge gesture menu is pulled out with two fingers. When this option is checked, it is possible to use other edge gesture actions with one finger.
ठीक है, ये वाला जो ऑप्शन है इसे फिलहाल आप चेक लगा दीजिए।
Unchecked. Checked.
उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जो लोग सात जुलाई का jieshuo यूज़ कर रहे होंगे, क्योंकि उन्हें तो यहाँ पे मिलेगा नहीं, जहाँ पे मैं अभी हूँ ओपन सेटिंग में पहले नंबर पे, जेस्चर डिफ़ॉल्ट सेटिंग के अंदर यहाँ पे मुझे edge gestures मिल रहे हैं। जो पुराने jieshuo यूज़ कर रहे होंगे, जो सात जुलाई या उससे पहले का यूज़ कर रहे होंगे, तो उनको ये edge gestures के अंदर कहाँ मिलेंगे ये सारे ऑप्शंस। अब मैं आपको ये बता दूं, पहले जो तीन है ना, पहला वाला तो पहले नंबर पे मिलेगा, दूसरे नंबर पे वो मिलेगा जो चेक बॉक्स हमें बाहर मिला था, जिसे हम मैं चेक करके आया था। कौन सा वाला मैं आपको दिखाता हूँ।
Back.
Gestures default 10 use edge gestures checkbox check controls whether the edge gestures are enabled.
ये वाला।
Edge gestures are swipes performed from the very left or right edge of the screen with either one or two fingers.
आपके पास ये दूसरे नंबर पे मिलेगा और तीसरे नंबर पे
11 edge gest edge gesture edge gest 1 use the 2 use the two finger edge menu checkbox unchecked controls whether the edge gesture menu is pulled out with two fingers.
ये वाला,
When this option is checked, it is possible to use other edge gesture actions with one finger.
ठीक है, ये आपको मिलेगा तीसरे नंबर पे और ये चौथे नंबर पे। देखो
3 Use the edge menu checkbox check controls whether the edge gesture menu is pulled out with two fingers. When this option is checked, it is possible to use other edge gesture actions with one finger.
ये मिलेगा आपको चौथे नंबर पे। अब आपके जो सात जुलाई का है उससे पहले का यूज़ कर रहे हैं उन्हें क्या करना है, अभी जितना मैंने समझाया, अगर आप बॉटम एज मेन्यू यूज़ करना चाहते हो, ठीक है, तो आपको चेक लगा देना है पहला वाला, ठीक है, वो तो सेम ही है। अगर आपको एज मेन्यू यूज़ करना है, edge gestures को यूज़ करना है तो दूसरे वाले को चेक लगा दोगे। तीसरा वाला मैं आखिरी में बताऊंगा। चौथे वाले को आपको चेक लगा लेना है, ठीक है। चौथा वाला जो मैंने अभी बताया फिलहाल उसको चेक लगा लेना है, समझाऊंगा मैं आखिरी में, क्योंकि तीसरा और चौथा जो मेरे पास दूसरा और तीसरा है वो थोड़े कन्फ्यूजिंग हो सकते हैं, क्योंकि आगे चार edge gestures हैं जो उनसे रिलेट करते हैं, इस वजह से। तो फिलहाल आपको जो सात जुलाई का यूज़ कर रहे हैं उन्हें चौथा वाला चेक लगा लेना है, जो एक अगस्त या उससे उसके बाद का यूज़ कर रहे हैं तो उन्हें तीसरा चेक लगा लेना है, ठीक है। अब देखते हैं आगे क्या ऑप्शन है।
4 Use the left edge menu as current per app gestures menu checkbox unchecked.
अब अगर आप मान लो किसी आपने पर ऐप एप्लीकेशन बनाई हुई है, ठीक है, पर ऐप जैसे स्कीम बनाई हुई है, व्हाट्सएप की है, यूट्यूब की, जिसकी भी, edge gestures आप यूज़ करते हो, आपने राइट से लेफ्ट की ओर जान, जब आप edge gestures निकालोगे तो उसके लिए भी आपने फंक्शंस रखे हुए हैं, लेफ्ट से राइट की ओर आओ तब भी फंक्शंस रखे हुए हैं, मतलब आपने कई सारे फंक्शंस रखे हुए हैं। अब ये चाह रहे हो आप कि मैं जब व्हाट्सएप के अंदर हूँ, क्योंकि मैंने उसकी व्हाट्सएप की पर ऐप जैसे स्कीम बनाई हुई है, तो जैसे ही मैं लेफ्ट से कोई, लेफ्ट से edge gestures निकालूं तो मेरे वो सारे फंक्शंस आए जो मैंने उस जेस्चर्स स्कीम में बनाए हुए हैं, समझे। जो gestures आपने सेट किए होंगे या फंक्शंस रखे बनाए होंगे वो सारे आपको लेफ्ट edge gestures के मिलेंगे, ठीक है, लेफ्ट edge gestures के अंदर मिलेंगे, ठीक है। जो हम लेफ्ट से निकालोगे, आप लेफ्ट से आप gestures निकालोगे edge gestures और राइट की ओर जाओगे तो आपको वो सारे ऑप्शंस नज़र आएंगे जो आपने उस पर ऐप जेस्चर स्कीम के अंदर रखे होंगे। आप व्हाट्सएप के अंदर होंगे तो व्हाट्सएप के जितने भी फंक्शन होंगे वो आपको नज़र आएंगे। यूट्यूब के अंदर होंगे, यूट्यूब की पर ऐप एप्लीकेशन आपने बनाई होगी जेस्चर स्कीम तो उसके आएंगे। प्ले स्टोर की बनाई होगी तो प्ले स्टोर के आएंगे। लेकिन पूरे मोबाइल में हो गए आप तब नहीं आएंगे, तब वही आएंगे जो आपने लेफ्ट में कस्टमाइज़ किया होगा कि लेफ्ट से जब मैं निकालूँ तो क्या क्या ऑप्शन आए, वो वही आएंगे। वो किस तरीके से करना है वो आगे आएगा फिलहाल। तो आप इसे चेक या not check कर सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है, आपके ऊपर है, आप यूज़ करना चाहो या ना करना चाहो। अगर आप edge gestures use करते हो तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा ये कि आप इसे चेक लगा लीजिएगा।
Checked.
दोबारा सुना देता हूँ कौन सा ऑप्शन है।
3 4 Use the left edge menu as current App gestures menu checkbox checked.
ठीक है, अब इसके आगे एक ऑप्शन है,
5 vertical trigger range for edge gestures 20.
Trigger range क्या होनी चाहिए, ठीक है, edge gestures की। ये कुछ काम का तो है नहीं, ठीक है। इसके अंदर चार ऑप्शंस हैं,
Vertical vertical trigger 1 small unchecked.
Small, Medium, Big, Maximum, ठीक है।
2 medium unchecked. 3 big unchecked. 4 maximum checked.
अब इनमें ट्रिगर रेंज क्या क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ।
3 2 me 1 small unchecked.
Small का मतलब एट ट्रिगर रेंज होनी चाहिए, Medium का मतलब है ट्वेल्व होनी चाहिए, Big का मतलब है सिक्सटीन होनी चाहिए, Maximum का मतलब है ट्वेंटी होना चाहिए।
2 medium unchecked. 3 big unchecked. 4 maximum checked.
लेकिन ये काम नहीं करता है, ठीक है। बीस, इसका मतलब ये है कि जब हम लेफ्ट से राइट की ओर जाएं तो कितने ऑप्शंस आने चाहिए, बीस, पच्चीस, सोलह, बारह, कितने आने चाहिए। तो यहाँ से आप ट्रिगर रेंज सेट कर सकते हो, लेकिन उसका कोई काम नहीं है, ये वर्क ही नहीं करता है। तो आपको यहाँ पे फ़िलहाल क्या करना है,
Cancel 4 maximum checked.
Maximum पे सिलेक्ट रखना है,
5 vertical trigger range for edge gestures 20.
Twenty रखना है। इसके आगे
6 customize the left edge menu.
Customize the left edge menu, इसके बारे में बात करते हैं। इसी के आगे मिलेगा
7 customize the right edge menu.
Customize the right edge menu. इसके बारे में वैसा ही है जैसा मैं लेफ्ट एज मेन्यू के बारे में बताऊंगा।
6 customize the customize the left edge menu.
इसके अंदर आया सेम वैसी ही सभी चीज़ें रहेंगी जैसा राइट लेफ्ट के अंदर मैं बता रहा हूँ, वैसे ही राइट के अंदर भी रहेंगी सारी चीज़ें।
Customize the left edge menu. Add.
यहाँ पे हेडिंग है,
Customize the left edge menu.
वहाँ पे बस आपको दिखाई देगा customize the right edge menu, यहाँ पे दिखा रहा है customize the left edge menu. इसके आगे एक बटन है Add का, यहाँ से हम फंक्शंस को ऐड कर सकते हैं।
Add. Default.
Default, अगर आप सारी सेटिंग डिफ़ॉल्ट में लाना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करोगे।
Attention, click attention. Clicking OK will restore the default settings.
अगर आप सारी सेटिंग को डिफ़ॉल्ट में लाना चाहते हो तो यहाँ पे ओके कर दोगे, ओके बटन आएगा, Cancel, Okay, ठीक है, ओके कर देता हूँ, Default में आ गई दोबारा।
Cancel. OK. Default.
अब यहाँ पे डिफ़ॉल्ट में जो है ना कई सारे फंक्शंस ऐड होते हैं पहले से ही, मैं आपको दिखाता हूँ कौन से कौन से।
1 automatic browsing.
Automatic browsing,
2 reading mode. 3 list browsing. 4 granular browsing mode. 5 spell current focus. 6 read the whole screen. 7 full text select. 8 recognize text on the 9 extensions. 10 notification box. 11 notification bar. 12 edit current text. 13 edit current per app. 14 virtual screen. Customize the left edge. 14 virtual screen.
ठीक है, इतने सारे ऑप्शंस पहले से ही डिफ़ॉल्ट में ऐड होते हैं, ठीक है। अब मैं अगर लेफ्ट से निकालूंगा, मैं आपको दिखाता हूँ, अगर मैं दिखा सकूँ।
Automatic browsing. Reading list browsing. Granular spell current read the whole screen.
देखो मैं लेफ्ट से राइट की ओर जा रहा हूँ धीरे धीरे फिंगर खिसकाते हुए।
Full text selection. Recognize text extensions. Notification bar. Notification bar. Edit current per edit current text. Notification box.
Extension. Note notific edit edit current per app gestures. Virtual screen.
Virtual screen
Cancel. Virtual screen. Cancel.
Cancel, मैं कैंसिल कर देता हूँ, ठीक है। अब ये है edge gestures, ठीक है। अब मान लो मुझे किसी एक को डिलीट करना है यहाँ से, तो मैं क्या करूँगा,
13, 14 virtual screen.
मान लो मुझे इसे डिलीट करना है, डबल टैप लॉन्ग प्रेस किया, अब देखो यहाँ पे क्या ऑप्शन आया होगा, Move up, एक ऊपर जा सकता हूँ मैं,
One move up. Two move down.
Move down एक नीचे कर सकता हूँ, Delete कर सकता हूँ, Move कर सकता हूँ, यानी एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकता हूँ एकदम से, ठीक है।
Three delete. Four move.
मैं मूव के ऊपर क्लिक करता हूँ, मूव बता देता हूँ पहले,
Three to four move. Focus the item that you want to move to, then double tap to complete the move.
ठीक है। इसने कहा कि आप पहले उस ऑप्शन पे अपनी फिंगर, अपना कर्सर लेके जाइए जहाँ पे आप मूव करना चाहते हो, ठीक है। ढूंढ के, ढूंढ के आप उस जगह अपना कर्सर लेके जाओ जहाँ पे आप उस चीज़ को मूव करना चाहते हो, ठीक है। फिर वहाँ पे डबल टैप कर दो, जैसे आप डबल टैप कर दोगे तो मूव हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं इसको प्रैक्टिकल करके।
Two reading, three list, two reading mode. One automatic default.
Default के बाद जो है Automatic browsing, यहाँ पे मैं डबल टैप कर देता हूँ पहले नंबर पे, देखते हैं पहले नंबर पे आता है या नहीं आता।
One automatic browsing. One virtual screen.
आ गया पहले नंबर पे, देखो Default Virtual screen, इसके नीचे आ गया होगा वो Automatic browsing इसके नीचे आ गया, ठीक है।
Default. One virtual screen. Two automatic browsing.
अब मान लो ये पहले नंबर पे है,
One virtual screen.
Virtual screen पहले नंबर पे है, Automatic browsing दूसरे नंबर पे है।
Two automatic browsing.
मैं ऑटोमेटिक ब्राउजिंग पे डबल टैप लॉन्ग प्रेस करता हूँ।
One move up. Items from 1 to 14. 14 items in total.
Move up का मतलब है कि एक आइटम ऊपर चला जाएगा,
Two virtual screen.
Virtual screen दूसरे नंबर पे आ गया, Automatic browsing पहले नंबर पे आ गया।
One automatic browsing.
अब ऑटोमेटिक ब्राउजिंग पे दोबारा डबल टैप लॉन्ग प्रेस करता हूँ।
One move up.
Move up मैंने बता दिया एक ऊपर जाने के लिए, Move down का मतलब है नीचे जाने के लिए।
Two move down. One virtual screen.
पहले नंबर पे आ गया virtual screen, Automatic browsing दूसरे नंबर पे आ गया, ठीक है।
Two automatic browsing.
अब जो
One two automatic browsing.
Automatic browsing है इसे डिलीट करते हैं,
One move up. Items from 1 to 4.
इसके बारे में जान लिया, इसके बारे में भी जान लिया, Delete के बारे में जानते हैं, डिलीट करते हैं।
Two move down. Three delete. Delete automatic browsing.
इसने कहा delete automatic browsing, Cancel, okay, तो ओके जैसे कर दूंगा डिलीट हो जाएगा, Delete हो गया, ठीक है।
Delete the top cancel. OK. Two reading mode.
अब मान लो कोई नया ऑप्शन यहाँ पे ऐड करना है, ठीक है। मैं एक काम करता हूँ, सभी को डिलीट कर देता हूँ एक एक करके।
One, two, three, delete. Delete, cancel, OK. Two list browsing. One, two, move down. Three, del, delete, cancel, OK. Two granular browsing mode. One, two, move, three, delete. Delete, OK. 2 spell current focus.
जिस तरीके से मैं डिलीट कर रहा हूँ उसी तरीके से आपको भी करना है।
Items from 1 to 10. 1, 2, 3 delete. Delete, delete, hands, OK. 2 read the whole screen. 1, 2, 3 delete. Delete, hands, OK. 2 full text, 3 record, 4 extend, 5 notif, 6 notif, 7 edit, 8 edit current, customize the 8 edit current per app gestures. 1, 2, 3 delete. Delete hands, OK. Customize the left edge menu. 1 virtual, 2 full text selection. 1, 2, 3 delete. Delete, delete hands, OK. 2 recognize text on the current screen. 2, 3 delete. Delete hands, OK. 2 extension, 3 notific, 4 notific, 5 edit current, customize the 5 edit current text. 1, 2, 3 delete. Delete hands, OK. Customize the left 4 notification bar.
अब देखो यहाँ पे चार ऑप्शंस हैं।
3 notification bar, 2 ex- 1 virtual screen.
पहला है वर्चुअल स्क्रीन, दूसरा extension, notification box, notification bar, ठीक है, चार हैं।
2 extensions. 3 notification box. 4 notification bar.
अब मुझे यहाँ पे एक नया ऑप्शन ऐड करना है, ठीक है। पहला जो तरीका है वो है कि आप ऐड का जो बटन है ना ऊपर, डिफ़ॉल्ट से पहले ऐड का बटन है, इस पर मैं क्लिक करूँगा।
Default. Add. Select a function.
इसने कहा सिलेक्ट अ फंक्शन, आप कौन सा फंक्शन रखना चाहते हो सिलेक्ट करो, इसने कहा।
Select a function. 1 no command.
No command,
2 plugins.
प्लूजन, अगर आप प्लूजन को ही रखना चाहते हो, ठीक है, इसके अंदर जाओगे तो सारे एक्सटेंशन जितने भी है ना वो सारे आ जाएंगे, ठीक है। एक्सटेंशंस क्या होते हैं वो मैं अगली आने वाली वीडियोस में बताऊंगा। फिलहाल यहाँ पे जो एडवांस यूज़र होंगे वो समझ गए होंगे, ठीक है। इसके आगे आपको सारे चीज़ें, सारे फंक्शन नज़र आएंगे।
30, 32 decrease speech rate. 31 increase speech rate. 30, 33 increase media volume. 34 decrease media. 35 voice assistant. 53 recognize text of it. 52 recognize text on the current screen. 64 player pause.
मान लो ये है प्ले और पोज, मुझे इसे ऐड करना है तो मैं इस पर डबल टैप कर दूंगा सिंपली, ऐड हो गया, ठीक है, ऐड हो गया।
65 previous back.
बैक आऊँगा यहाँ से, अब देखता हूँ यहाँ पे आया या नहीं आया।
Customize the left edge menu. 4 notification. 5 player. Select a function. Select a fun. 1 no command. 2 plugins. Back. 2 x 5 player pause. 4 3 2 extensions.
पहला है virtual screen, extension, notification box, notification bar, पांचवें नंबर पे आ गया।
1 virtual screen. 2 extensions. 3 notification box. 4 notification bar. 5 player pause.
जब आप ऐड के बटन से ऐड करोगे तो वो आखिरी में आ जाएगा, भले वो पच्चीस हो, तीस हो, ठीक है, तीस है मान लीजिए आपके पास, आपने ऐड के बटन से कोई ऐड किया तो इकतीसवें नंबर पे ऐड हो जाएगा, ठीक है। अब मान लो मुझे
4 3 2 extend 1 virtual screen.
ये चाहिए भी नहीं और इसकी जगह कोई और ऑप्शन मुझे ऐड करना है, तो मैं क्या करूँगा, इस पर डबल टैप कर दूंगा सिंपली।
Select a function.
इसने दोबारा कहा सिलेक्ट अ फंक्शन, ठीक है।
35 voice assistant.
मान लो मुझे वॉइस असिस्टेंट को एक्टिवेट, अ, यहाँ पे ऐड करना है तो मैं डबल टैप कर दूंगा सिंपली।
1 voice assistant.
पहले नंबर पे वॉइस असिस्टेंट आ गया, देखो Default, Voice assistant, Extension,
Default. 1 voice assistant. 2 extensions. 3 notification box. 4 notification bar.
Five player pause. Customize the left edge menu.
ठीक है, उसी के जगह, उसी के जगह आ गया, वो हट गया, उसकी जगह ये आ गया। इस तरीके से आप कस्टमाइज़ कर सकते हो इसको, लेफ़्ट को भी और राइट को भी। अपने हिसाब से आप लेफ़्ट को भी कस्टमाइज़ कर लीजिएगा, राइट को भी कर लीजिएगा। जो जो चीज़ें आपको चाहिए वो आप ऐड कर सकते हो। यहाँ पे आप एप्लीकेशंस वगैरह को भी ऐड कर सकते हो। मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे।
Default. Add. Select a function.
Add पे क्लिक करोगे,
Select one no command, two point three custom voice command, four tools, five timer, six application.
Application पे आपको क्लिक करना है, सारी एप्लीकेशन आ गई हैं।
Application.
मान लो मुझे किसी एक एप्लीकेशन को ऐड करना है,
One, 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 four, input devices. One, one, five, Instagram.
Instagram में मान लीजिए मुझे इसे ऐड करना है, तो मैं इस पर डबल टैप कर दूंगा।
Six application.
ठीक है, एप्लीकेशन ऐड हो चुकी है। अब यहाँ से बैक होता हूँ एक बार,
Back. Six application slash Instagram.
Application slash Instagram, ठीक है, इंस्टाग्राम ऐड हो चुकी है। अब मैं edge gestures निकालूंगा, बैक आता हूँ यहाँ से पहले।
Back. Edge gesture settings. Six customize the left edge menu.
Left मैंने बता दिया है,
Seven customize the right edge menu.
Right में मैंने बता दिया है। अब मैं आपको लेफ्ट से पहले edge gestures निकाल के दिखा देता हूँ।
Three use the edge menu checkbox check controls. Whether the edge three use the edge menu checkbox check controls. Whether the edge three use the edge menu check three use the voice assistant. Extensions.
Extension,
Notification box.
notification box, notification bar, player pause,
Notification bar. Player pause. Instagram slash application.
Instagram slash application, इस पर फिंगर उठा लूँगा मैं,
App lock.
App lock Instagram open हो चुकी है।
Instagram.
ठीक है, बैक होता हूँ यहाँ से।
Back. Edge gesture settings. Three use the edge menu checkbox check controls. Whether the three use the edge menu two use the two four five vertical trigger range for four five six seven customize the right edge menu.
अब आपने समझ लिया होगा किस तरीके से कस्टमाइज़ करना है लेफ्ट और राइट को। इसके आगे कुछ और ऑप्शन है, वो देखो।
Eight swipe right from the left edge of the screen go back. Nine swipe right from the left edge of the screen and hold home screen. Ten swipe left from the right edge of the screen recent applications. Eleven swipe left from the right edge of the screen and hold notification bar.
ये क्या चीज़ है? ये चार ऑप्शंस हैं, चार जेस्चर्स हैं ये। ठीक है, अब आपके ऊपर ये डिपेंड करता है कि आप कौन से यूज़ करते हो। वो जेस्चर ये वाले जो मैंने ऊपर कस्टमाइज़ करने के बताया कि लेफ्ट से राइट की ओर जाओगे स्वाइप करते हुए, ठीक है, धीरे धीरे तो सारे ऑप्शन आएंगे। ठीक है, और या फिर आप ये चाहते हो ये जो चार ऑप्शंस हैं, आखिरी के चार जेस्चर हैं, इन्हें यूज़ करना चाहते हो, उन्हें यूज़ नहीं करना चाहते, क्योंकि दोनों में से कोई एक ही यूज़ हो सकते हैं, हो तो दोनों भी सकते हैं, लेकिन फिर बेसिक यूज़र को बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। ठीक है, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आप एक ही यूज़ कीजिएगा दोनों में से। ठीक है, अब ये किस तरीके से परफॉर्म करना है और उनमें क्या अंतर है वो मैं आपको बता देता हूँ।
उनमें क्या है, आपको लेफ़्ट से मान लीजिए आपको निकालना है या राइट से निकालना है, एज जेस्चर निकालोगे आप, ठीक है, राइट से मानो निकाल लिया, तो जो आपने कस्टमाइज़ किया होगा राइट से, ठीक है, राइट के अंदर जितनी भी चीज़ें ऐड की होंगी वो सारी आ जाएंगी एक एक करके। जिसको एक्टिवेट करना है उस पर फिंगर उठा लोगे, ठीक है, ये हो गया। लेफ्ट में भी ऐसे ही होगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो आखिरी में चार ऑप्शंस हैं, चार जेस्चर हैं, कौन से कौन से, ध्यान से सुनना आप। पहला तो ये है कि आप जो एज है राइट का या लेफ्ट का, राइट का ले लेते हैं पहले एग्जाम्पल के लिए। राइट का जो एज है ना उस पर आप फिंगर रखोगे, वाइब्रेट होगा मोबाइल, ठीक है, थोड़ा सा, फिर एकदम से एकदम से लेफ्ट की ओर स्वाइप कर दोगे, धीरे धीरे नहीं, एकदम से एक सेकंड में, जैसे हम जेस्चर परफॉर्म करते हैं ना, लेफ्ट टू राइट करते हैं, उतनी तेज़ी से आपको लेफ्ट की ओर स्वाइप कर देना है। तो ये एक जेस्चर हुआ। दूसरा जेस्चर ये है कि आपको रखनी है फिंगर एज के ऊपर, ठीक है, वाइब्रेट होगा, फिर आपको लेफ्ट की ओर स्वाइप करना है और वहीं पे होल्ड कर देना है, ठीक है, होल्ड करना है, यानी एक बार पहले स्वाइप करना है, फिर वहीं पे जहाँ पे आपने रोका वहीं पे होल्ड कर देना है, यानी फिंगर रख देनी है दोबारा। तो ये दूसरा जेस्चर हुआ। ये थोड़ा मुश्किल है बेसिक यूजर्स के लिए, लेकिन प्रैक्टिस करोगे तो आ जाएगा, ठीक है। और दो जो हैं इसके अपोजिट हैं, यानी ये राइट से निकल रहे थे, दो लेफ्ट से निकलेंगे। आपने लेफ्ट के एज के ऊपर फिंगर रखी, वाइब्रेट हुआ, एकदम से राइट की ओर स्वाइप कर दिया, ये पहला जेस्चर। दूसरा जेस्चर ये है कि आपने लेफ्ट के एज के ऊपर फिंगर रखी, वाइब्रेट हुआ, राइट की ओर स्वाइप किया और होल्ड कर दिया, तो ये चौथा जेस्चर हो गया। अब इन्हें कस्टमाइज़ भी कर सकते हो, यहाँ पे पहले से चार चारों जेस्चर सेट हैं, कौन से कौन से मैं आपको दिखाता हूँ।
10 swipe 9 8 swipe right from the left edge 7 customize the right 8 swipe right from the left edge of the screen go back.
Left edge का जो है गो बैक है, यानी लेफ्ट से आप फिंगर रख के राइट की ओर स्वाइप करोगे तो गो बैक हो जाएगा।
9 swipe right from the left edge of the screen and hold home screen. 8 swipe right from the left edge of the screen go back.
sorry sorry right था वो, ठीक है, राइट से आप फिंगर रख के लेफ्ट की ओर स्वाइप करोगे तो गो बैक हो जाएगा।
9 swipe right from the left edge of the screen and hold home screen.
और अगर राइट में आप फिंगर रख के राइट लेफ्ट की ओर करते हो और होल्ड कर देते हो तो home home screen I think है,
8 9 swipe right from the left edge of the screen and hold home screen.
हाँ होम स्क्रीन हो जाएगी, ठीक है, होम स्क्रीन पे पहुंच जाओगे आप।
10 swipe left from the right edge of the screen recent applications.
Recent application के ऊपर जाने के लिए आपको लेफ्ट में जो एज है उसके ऊपर फिंगर रखनी है और राइट की ओर स्वाइप कर देना है, तो वो होम स्क्रीन ओवरव्यू जो बटन होता है उस पर क्लिक कर देगा, यानी रिसेंट ऐप आ जाएंगे आपके सामने।
11 swipe left from the right edge of the screen.
And hold notification bar.
Notification bar में जाने के लिए लेफ़्ट जो एज है उसके ऊपर फिंगर रखोगे वाइब्रेट होगा, राइट की ओर स्वाइप करोगे, होल्ड कर दोगे तो नोटिफिकेशन बार के अंदर पहुँच जाओगे। तो ये जेस्चर्स हैं, समझ गए होंगे उम्मीद करता हूँ मैं आपको। सारों चारों जो जेस्चर्स है वो मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ। राइट एज जेस्चर्स के ऊपर आपने फिंगर रखी, वाइब्रेट हुआ, लेफ्ट की ओर स्वाइप कर दिया। दूसरा है राइट के ऊपर आपने राइट एज के ऊपर फिंगर रखी, वाइब्रेट हुआ, लेफ्ट की ओर स्वाइप किया और होल्ड कर दिया, दो जेस्चर हो गए। तीसरा है लेफ्ट के एज के ऊपर आपने फिंगर रखी, वाइब्रेट हुआ, राइट राइट की ओर स्वाइप कर दिया। और चौथा है लेफ्ट एज के ऊपर आपने फिंगर रखी, वाइब्रेट हुआ और राइट की ओर आपने स्वाइप कर दिया और होल्ड कर दिया। ये चार हो गए, ठीक है, समझ में आ गए होगा आपको। अब इसे कस्टमाइज़ भी कर सकते हो अगर आप चाह रहे हो कि राइट से मैं जो रख रहा हूँ, मतलब राइट पे जो मैंने एज पे रखा, वाइब्रेट हुआ, लेफ्ट की ओर स्वाइप कर दिया, उस वाला जो जेस्चर है
10 swipe 9 8 swipe right from the left edge of the screen go back.
जिस पे गो बैक रखा हुआ है, इसको मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि कुछ और रखा हो इस पर, मैं देखता हूँ,
Swipe right from the left edge of the screen.
ठीक है। अब उस पर बस जेस्चर के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, सारे फंक्शन आपके सामने आ जाएंगे, जिसको रखना है वो रख सकते हो आप।
1, 1, 4, 1. Previous paragraph unchecked.
मान लो मुझे प्रीवियस पैराग्राफ रखना है तो मैं इस पर डबल टैप कर दूंगा।
8 swipe right from the left edge of the screen previous paragraph.
इसी तरीके से मैं सारे कस्टमाइज़ कर लूँगा अपने हिसाब से, ठीक है। तो वो जैसे ही मैं परफॉर्म करूँगा तो एक्टिवेट हो जाएंगे, ठीक है, ऐसा है। तो उम्मीद करता हूँ मैं आपको सारे जेस्चर्स समझा पाया होगा। अब बात करते हैं जो ऊपर जो दो ऑप्शन छूट गए हैं उनके बारे में।
1 Use the bottom edge. 2 Use the two finger edge menu checkbox unchecked controls whether the edge gesture menu is pulled out with two fingers. When this option is checked, it is possible to use other edge gesture actions with one finger.
अब देखो यहाँ पे मेरी बात ध्यान से सुनना। अगर आप ये जो आखिरी में मैंने चार बताए ना, राइट और लेफ्ट वाले, स्वाइप और होल्ड वाले जो थे चारों, अगर आप उन्हें यूज़ करना चाहते हो, अगर आप उन्हें यूज़ करना चाहते हो तो इसे चेक लगा दोगे,
Checked.
चेक लगा दोगे तो वो एक्टिवेट हो जाएंगे। अगर आप तीसरा वाला जो है ये वाला,
3 Use the edge menu checkbox check controls whether the edge gesture menu is pulled out with two fingers. When this option is checked, it is possible to use other edge gesture actions with one finger.
तो होगा क्या कि वो जो लेफ़्ट और राइट वाले थे ना, जिसमें बहुत सारे ऑप्शन आ सकते थे, वो वाले नहीं आएंगे, वो वाले आप यूज़ नहीं कर पाओगे, यही यूज़ होंगे जो चार हैं, तो फ़ायदा आपका हो नहीं पाएगा। अगर आपको ज़्यादा फ़ायदा लेना है तो आपको दूसरे वाले को नोट चेक रखना पड़ेगा। और उसमें ये भी है, अगर आप इसे नोट चेक कर देते हो, ठीक है, अगर नोट चेक कर देते हो तीसरे वाले को, तो होगा क्या, दूसरे वाले को मान लीजिए आपने चेक लगा दिया, तीसरे वाले को नोट चेक कर दिया, तो ऊपर और नीचे दोनों से ही दो फिंगर से आपके निकलेंगे gestures जैसे मैंने शुरू में बताया था कि आठ दिशाएँ होती हैं, ठीक है, आठ में से ये मान लो बस ऊपर वाली जो है वो यूज़ नहीं होगी, बस जो टॉप लेफ़्ट है, बॉटम लेफ़्ट है, टॉप राइट है, बॉटम राइट है, ठीक है, वो यूज़ होंगे और बॉटम वाला यूज़ होगा, ठीक है, और लेफ़्ट और राइट वाले यूज़ होंगे, ये यूज़ होंगे। अगर आप दूसरे वाला चेक लगा देते हो तो लेफ़्ट और राइट से निकलेंगे दो दो फिंगर से, और जो बीच में है वो चार जेस्चर निकलेंगे, ठीक है, जो आखिरी में थे। तो काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजिंग चीज़ है ये। तो बेसिक यूज़र क्या करें यहाँ पे, मैं बता देता हूँ। बेसिक यूज़र को क्या करना है, दूसरे वाले को नोट चेक रखना है, तीसरे को चेक रखना है। सिंपल वो जो लेफ़्ट से राइट की ओर निकलते हैं राइट से लेफ़्ट की ओर निकलते हैं वो यूज़ कर पाएंगे। बाकी के जो चार जेस्चर हैं वो ना ही यूज़ करें ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। आपने आ, सुना भी होगा कि मेरे को सुन, समझाने में भी थोड़ी दिक्कत हो रही थी, क्योंकि ऐसे तो मैं अगर मैं लिख के समझा देता तो ज़्यादा अच्छा रहता, क्योंकि आप सामने तो हो नहीं, तो प्रैक्टिकल करके समझाना उतना संभव है नहीं, ठीक है, इसलिए मुँह ज़बानी समझाना जेस्चर्स को भी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल काम है इस वजह से। तो अगर आप दूसरे वाले को चेक रखते हो, तीसरे वाले को भी चेक रखते हो, तो होगा क्या कि वो जो चार जेस्चर है उनका यूज़ कर पाओगे और ऊपर और नीचे से दो दो फिंगर से निकलेंगे। अगर आप तीसरे वाले को नोट चेक रखते हो और दूसरे को चेक रखते हो तो दो दो फिंगर से निकलेंगे ऊपर और नीचे से, जो कि काफ़ी ज़्यादा इरिटेटिंग हो जाएगा आपके लिए। तो आपको दूसरे को नोट चेक रखना है, तीसरे को चेक रखना है, ठीक है, तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। इस तरीके से आपको edge gestures का यूज़ करना है। कोई भी आपका क्वेश्चन रह गया होगा आपका, हो सकता है आपको बहुत सारे क्वेश्चन रह गए हों, ठीक है, इसमें, क्योंकि बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजिंग चीज़ है ये, ठीक है, edge gestures को समझना इतना आसान नहीं है, ठीक है। तो अगर कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं आंसर करने की पूरी कोशिश करूँगा। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है कि मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँ। अगर मैं समझा पाया हूँ तो एक लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा अगर आप वीडियो देख रहे हो अभी तक, ठीक है। काफ़ी मेहनत लगी है, ठीक है, मैं रात में ये वीडियो बना रहा हूँ, तो लाइक ज़रूर से हो जाना चाहिए, शेयर कर दीजिएगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही यूनिक वीडियोस के लिए। तो मैं जल्दी हाजिर हो जाऊँगा एक और नेक्स्ट वीडियो लेके jieshuo की। तब तक के लिए मुझे दो इजाज़त, मैं आऊँगा नेक्स्ट वीडियो लेके।
Screen lock.